नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज की रिवीजन कक्षा में। इस रिवीजन कक्षा में वर्ष 2024 में लिए गए स्पेशल 30% में विभिन्न Group B के एग्जाम में पूछे गए स्थापना के प्रश्न सम्मिलित हैं। तो प्रारंभ करते हैं पहले प्रश्न से। साधारणतः जन सूचना अधिकार अनुरोध के निपटान के लिए समय सीमा अधिकतम कितनी होती है? Normal time frame for disposal of RTI request is maximum. तो यह रिक्वेस्ट होती है अप्लाई करने के 30 दिनों के अंदर में उसका जवाब देना होता है। तो 30 दिन में जो अधिकारी जिसको यह जवाब देना है वो 30 दिन के अंदर में उसका जवाब उसे भेज दिया जाना चाहिए। दूसरा सवाल है कि किसको किसी अन्य प्रकार के अवकाश के साथ नहीं जोड़ा जा सकता, लेकिन इसके बाद भी वह क्वारंटाइन अवकाश के साथ जोड़ा जा सकता है या उसको फॉलो कर सकता है। तो कैजुअल लीव ही सिर्फ है इनमें से दिए गए में से जिसको कि क्वारंटाइन अवकाश के साथ जोड़ा जा सकता है। समूह ए और समूह बी रेलवे कर्मचारियों का अवकाश खाता किसके द्वारा मॉनिटर किया जाता है या अकाउंट मेंटेन किया जाता है? तो समूह ए और समूह बी यानी कि अधिकारी वर्ग के रेलवे कर्मचारियों का अवकाश खाता अकाउंट ऑफिसर के द्वारा मेंटेन किया जाता है। 1000 किलोमीटर से अधिक लेकिन 2000 किलोमीटर से कम दूरी वाले एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन पर स्थानांतरण के मामले में निवास परिवर्तन भी शामिल होने पर स्वीकार्य ज्वाइनिंग टाइम कितनी होती है? तो 1000 से अधिक हो जाने पर स्वीकार्य ज्वाइनिंग टाइम और 2000 से कम 12 दिन होती है। निलंबन की अवधि के दौरान एक रेलवे कर्मचारी को अपने मूल वेतन का 50% के बराबर निर्वाह भत्ता प्राप्त कर रहा है। यह रेलवे कर्मचारी सामान्य महंगाई भत्ते के कितने प्रतिशत के बराबर महंगाई भत्ता का हकदार होगा? तो जो उसे वेतन मिलता है या जो उसे सबसिस्टेंस अलाउंस मिल जाता है वह मूल वेतन प्लस डीए का 50% होता है। तो उस हिसाब से मूल वेतन का भी 50% मिलता है और डीए का भी 50% ही दिया जाता है। The rate of travelling allowance as per daily allowance admissible to officers of level 14 and above in seventh pay commission. सातवें सीपीसी के लेवल 14 और उससे ऊपर के अधिकारियों के लिए स्वीकार्य यात्रा भत्ता की वर्तमान दर अभी 1500 रुपये है। निम्नलिखित में से कौन सा केंद्र सरकार के सरकारी कार्यालयों के लिए राष्ट्रीय अवकाश नहीं है? तो मूलतः 3 राष्ट्रीय अवकाश घोषित हैं, रिपब्लिक डे, इंडिपेंडेंट डे और महात्मा गांधी का बर्थडे। तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर का जन्मदिन राष्ट्रीय अवकाश की श्रेणी में नहीं लिया जाता है।
मंडल स्तर पर मान्यता प्राप्त यूनियनों के साथ पीएनएम की बैठकें कम से कम कितने महीने में एक बार आयोजित की जाती है? तो मंडल स्तर पर सरकार की तरफ से प्रत्येक दो महीने पर पीएनएम की मीटिंग आयोजित की जाती है, जिसमें एक पीएनएम में एक यूनियन भाग लेती है, फिर अगले पीएनएम में दूसरा यूनियन भाग लेती है। The present maximum limit of death cum gratuity for central government employees, केंद्र सरकार के कर्मचारियों के लिए मृत्यु सह सेवानिवृत्ति ग्रेजुटी की वर्तमान अधिकतम सीमा अभी 25 लाख है, जबकि महंगाई भत्ता 50% को पार कर गई थी। अगर कोई रेलवे कर्मचारी मकान अग्रिम निर्माण लेकर बनाए गए घर का अग्रिम राशि तथा उस पर ब्याज के साथ पूरी वसूली होने तक अगर बीमा नहीं करता है तो वैसी परिस्थिति में कर्मचारी पर जो पेनल इंटरेस्ट है वो दो परसेंट लगेगा, यानी कि जितना ब्याज की मौजूदा दर है उससे दो प्रतिशत ब्याज दंड स्वरूप लगाया जाएगा। दिव्यांग बच्चों के लिए बाल शिक्षा भत्ते की प्रतिपूर्ति यानी सीईए के सामान्य दरों से कितना अधिक होती है? तो दिव्यांग बच्चों के लिए दुगना बाल शिक्षा भत्ता दिया जाता है, अर्थात सौ प्रतिशत अधिक होती है। सौ वर्ष की आयु के वृद्ध पेंशन भोगियों को दे अतिरिक्त पेंशन की मात्रा सामान्य पेंशन राशि का कितना प्रतिशत होता है? तो जो कर्मचारी सौ वर्ष से अधिक आयु की प्राप्त कर चुके हैं उन्हें अतिरिक्त पेंशन की मात्रा सामान्य पेंशन राशि का सौ प्रतिशत होती है। निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि एक राजपत्रित रेलवे अधिकारी द्वारा रेलवे सेवा आचरण नियमों का उल्लंघन नहीं होगी? तो पहला दिया हुआ है कि अपने नियंत्रण और प्राधिकार के तहत काम करने वाले सभी रेल सेवकों की निष्ठा और कर्तव्य परायणता सुनिश्चित नहीं करना, तो इसमें उल्लंघन हो जाएगा। राजनीति में भाग लेने वाले किसी भी संगठन से जुड़ा होना, यह भी उल्लंघन होगा। अराजपत्रित रेल सेवकों को किसी संघ के पदाधिकारी के रूप में काम करना, और ये चौथा है कि काम पर सादे काले बैज पहनना, तो काम पर साले सादे काले बैज पहन करके विरोध प्रदर्शित कर सकते हैं और यह रेलवे सेवा आचरण नियम उन्नीस सौ छियासठ का उल्लंघन नहीं करती है। यदि किसी रेल कर्मचारी को आपराधिक या अन्य आरोपों में कितनी अवधि से अधिक के लिए हिरासत में रखा जाता है तो उसे निलंबित कर दिया माना जाएगा, निलंबित समझा जाता है। तो यदि कोई रेलवे कर्मचारी 48 घंटे या उससे अधिक के लिए हिरासत में रहता है तो उसे निलंबित मान लिया जाता है।
लघु शास्ति के आरोप पत्र में एक मामले में दंड देने से पहले इंक्वायरी करने की आवश्यकता कब होती है? तो इंक्वायरी करने की आवश्यकता तब होती है यदि प्रस्तावित दंड से उसके प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है कर्मचारी के पेंशन पर। अगर कर्मचारी के पेंशन पर, अगर छोटी शास्ति के मामले में भी अगर कर्मचारी के पेंशन पर अगर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है तो उस परिस्थिति में इंक्वायरी करने की आवश्यकता होती है। रेल सेवक पास नियमों के अनुसार निम्नलिखित में से किसे परिवार का सदस्य नहीं माना जाता है? कामकाजी पति या पत्नी को, 24 साल से कम उम्र की अविवाहित लेकिन कामकाजी बेटी को, मान्यता प्राप्त शिक्षण संस्थान में पढ़ रहा 25 साल की उम्र के बेटे को, या 19 साल के उम्र का कामकाजी बेटा। अगर काम बेटा कामकाजी है तो उसे परिवार के सदस्य के तौर पर पास नियमों के अनुसार उसे नहीं माना जाता है। भारतीय रेलवे के समूह सी कर्मचारियों की निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि वर्तमान में H R M S software के माध्यम से नहीं की जा रही है? तो एच आर एम एस के माध्यम से छुट्टी की मंजूरी की जा रही है, पास पीटीओ को जारी किया जा रहा है, टीए की क्लेमिंग नहीं हो रही है और एपीआर हो रहा है। तो इसका जवाब होगा यात्रा भत्ते का दावा अभी वर्तमान में एच आर एम एस के माध्यम से नहीं किया जा रहा है। वाई श्रेणी के शहर में रहने वाले एक रेल कर्मचारी के लिए स्वीकार मकान भत्ता कितना होगा उसके मूल वेतन का? तो अभी जो वाई श्रेणी में है वह वर्तमान में 20% है। तो इस प्रकार हम यहाँ पर अभी AEN में पूछे गए पर्सनल डिपार्टमेंट से यानी स्थापना से संबंधित सवालों को हमने अभी देखा है। अब देखते हैं एएसटी में पूछे गए सवालों के लिए। एएसटी के सवालों में पूछा गया था कि मुख्यालय से अनुपस्थिति के आधार पर कर्मचारियों को स्वीकार महंगाई भत्ते की मात्रा के संबंध में कौन सा कथन सही है? छह घंटे से कम होने पर महंगाई भत्ता का तीस प्रतिशत। ये महंगाई भत्ता से यहाँ पर हमारा संबंध है कि बेसिकली है डीए से संबंधित है, जो हमारा टीए मिलता है कि टीए से अधिक होने पर उसे कितना टीए मिलेगा। यहाँ पर डीए लिखा हुआ है, वहाँ पर टीए होना चाहिए था, या डेली अलाउंस भी उसे कहा जाता है, टीए को भी डेली अलाउंस के तौर पर। यहाँ डीए का मतलब डेली अलाउंस है। तो छः घंटे से कम होने पर महंगाई का तीस प्रतिशत। दूसरा में दिया हुआ है कि छः घंटे से अधिक किंतु बारह घंटे से कम होने पर सत्तर प्रतिशत, बारह घंटे से अधिक होने पर पूरे सौ प्रतिशत, और चौथा दिया हुआ है कि छः घंटे से कम होने पर महंगाई का पचास प्रतिशत। तो यह जो चौथे नंबर पर है कि छः घंटे से कम होने पर महंगाई का पचास प्रतिशत, यह गलत है।
Total leave encashed during the entire career shall not exceed how many days. यहाँ पर जो ऑप्शन दिए हुए हैं इससे प्रतीत हो रहा है कि सिर्फ हमें नौकरी के दौरान की बात की जा रही है, नौकरी के रिटायरमेंट के टाइम की बात नहीं की जा रही है। तो इसमें हम जो कुल छुट्टियां हैं वो दस दस करके छः बार तक ले सकते हैं, यानी कि दस दस दिन की छः छुट्टियों को इनकैश किया जा सकता है, छः बार इनकैश किया जा सकता है। तो कुल मिलाकर के साठ दिन तक की छुट्टियों को सर्विस के दौरान में इनकैश किया जा सकता है। तो हॉस्टल सब्सिडी और चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस का जो रीइंबर्समेंट होता है यह साल भर में कितनी बार, मतलब कितने बच्चों तक के लिए किया जा सकता है? तो यह दो सबसे बड़े जीवित बच्चों के लिए ही किया जा सकता है। आई पास का विस्तार रूप क्या है? तो आई पास का विस्तार रूप है integrated payroll and accounting system. तो इस प्रकार एएसटी में पूछे गए ये सवाल भी हमने इसमें सॉल्व कर लिए। अब हम देखते हैं एएमएम में पूछे गए सवालों के बारे में। Paternity leave can be availed by male railway servant. पितृत्व अवकाश का लाभ पुरुष रेल कर्मचारी उठा सकते हैं। तो बच्चे के जन्म से पंद्रह दिन पहले से लेकर के आगे छह महीने के भीतर में इस लाभ को उठाया जा सकता है। अगला सवाल है कि application for settlement pass should be submitted within how many days from the date of retirement. निपटान पास के लिए आवेदन सेवानिवृत्ति की तारीख से कितने समय के भीतर जमा किया जाना चाहिए? तो बारह महीने के भीतर निपटान पास के लिए आवेदन कर जमा कर देनी चाहिए। सेवा के दौरान मरने वाले रेल कर्मचारी के परिवार को सामान्य किराए पर कितने महीनों के लिए रेलवे आवास रखने की अनुमति दी जा सकती है? तो सेवा के दौरान जिन कर्मचारियों की मृत्यु हो गई है उन्हें उन रेल कर्मचारियों के परिवार को सामान्य किराए पर ही दो साल तक के लिए, यानी कि चौबीस महीने के लिए रेलवे आवास को बनाए रखे जाने की अनुमति दी जा सकती है। प्राण पी आर ए एन, प्राण का फुल फॉर्म क्या है और प्राण नंबर कितने अंकों का होता है? तो प्राण का यानी पी आर ए एन का फुल फॉर्म होता है परमानेंट रिटायरमेंट अकाउंट नंबर और इनकी संख्या होती है कुल बारह डिजिट की। यदि रेलवे कर्मचारी पिछले चार महीनों से निलंबित है तो एक वर्ष में रेलवे कर्मचारी के प्रत्येक बच्चे घर से दूर पढ़ाई के लिए स्वीकार स्कूल के पास की अधिकतम संख्या कितनी होगी? तो इनके पास में कोई फर्क नहीं पड़ता है, जो चिल्ड्रंस को जो पास मिला जाता है उसको में कोई फर्क नहीं पड़ता है, भले कर्मचारी सस्पेंड ही क्यों ना हो, इसलिए उन्हें जो तीन पास दिए जाता है वो उन्हें मिलेगा।
पुलिस हिरासत में कितने समय तक रहना कर्मचारी को निलंबित माने जाने के लिए पर्याप्त है? इस सवाल को अभी हमने सॉल्व किया था कि अगर कोई कर्मचारी 48 घंटे तक पुलिस की हिरासत में रहता है तो उसे सस्पेंड मान लिया जाता है, 48 घंटे या 48 घंटे से अधिक। निम्नलिखित में से किसके साथ ज्वाइनिंग टाइम को नहीं जोड़ा जा सकता है? आप ऐसा समझ लीजिए कि ज्वाइनिंग टाइम, अ, एलएपी छुट्टी की तरह होती है, तो एलएपी छुट्टी को एलएपी के साथ जोड़ा जा सकता है, एचएलएपी के साथ जोड़ा जा सकता है, लेकिन उसे सीएल के साथ नहीं जोड़ा जा सकता। तो ज्वाइनिंग टाइम को कैजुअल लीव के साथ नहीं जोड़ा जा सकता। भारतीय रेलवे पर अस्थायी वार्ता तंत्र बनाने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो भारतीय रेलवे पर अस्थायी वार्ता यानी कि पीएनएम का श्रेय दिया जाता है श्री बीवी गिरी जी को। रेल कर्मचारी अनुशासन एवं अपील नियमों के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा बड़ा जुर्माना नहीं है? स-, समय वेतनमान में 2 वर्षों के लिए 2 चरणों की कटौती, एक वर्ष के लिए वेतन वृद्धि को रोकना और आगे के निर्देशों के साथ कि इसका भविष्य की वेतन वृद्धि को स्थगित करने का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तीसरा, अनिवार्य सेवानिवृत्ति, और चौथा, वेतन ग्रेड पद या सेवा के नि-, स-, निचले समयमान में कटौती। तो जब इसका प्रभाव, अ, भविष्य पर नहीं पड़ता है तो ऐसे उस तरह के, अ, जो सजाएं दी जाती हैं वो, अ, छोटी शास्ति में दिया जाता है। तो जो हमारे यहाँ दूसरा ऑप्शन है कि withholding of increment for of pay for 1 year with further direction that this will not affect on postponing the future increment, तो यह जवाब होगा इसमें सही। अगला सवाल है कि अनुशासन और अपील नियमों के तहत मुख्य कार्यालय अधीक्षक सेवानिवृत्त रेलवे कर्मचारी की पेंशन में कटौती का आदेश देने का अधिकार किस प्राधिकारी को है? तो सेवानिवृत्त कर्मचारियों के पेंशन में कटौती देने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ राष्ट्रपति को होता है, इसलिए उपरोक्त में से कोई भी आंसर सही नहीं है, इसलिए none of the given option इसका सही जवाब होगा। दिव्यांग बच्चों के मामले में बाल शिक्षा भत्ते का दावा करने के लिए ऊपरी सीमा क्या होती है? तो दिव्यांग बच्चों के मामले में बाल शिक्षा भत्ता दावा करने की ऊपरी सीमा 22 वर्ष है। रेलवे कर्मचारी अनुशासन एवं अपील नियम के तहत निलंबन आदेश को रद्द करने के लिए उपयोग किए जाने वाले मानक प्रपत्र का नाम क्या है? तो एस एफ वन के द्वारा सस्पेंड किया जाता है। एस एफ टू में जो सस्पेंशन होता है वो बैकडेट से होता है, यानी माना हुआ सस्पेंड माना जाता है। एस एफ फोर है, यह निलंबन रद्द करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पर जवाब होगा एस एफ फोर।
जिसमें रेलवे सेवा आचरण नियम उन्नीस सौ छियासठ की नियमावली में कामकाजी महिलाओं के यौन उत्पीड़न पर रोक लगाने संबंधी निर्देश जारी किए गए हैं, वह नियम है रेल सेवा आचरण नियम उन्नीस सौ छियासठ का नियम संख्या तीन के उपनियम सी में, तो यानी कि रूल थ्री सी में इसका वर्णन किया गया है। मानार्थ पास में कितने आश्रितों की अनुमति दी जा सकती है? तो कंप्लीमेंट्री जो पास होते हैं उसमें अधिकतम से दो आश्रितों को अनुमति दिया जा सकता है। अगला सवाल है कि पहले दो कथन पढ़ें। एक निलंबित कर्मचारी को पदोन्नति के लिए चयन में शामिल होने के लिए बुलाया जा सकता है और दूसरा है अनुशासन और अपील नियम उन्नीस सौ अड़सठ के तहत निलंबन कोई दंड नहीं है। तो चूंकि दोनों ही कथन सही है इसलिए both one and two are correct, जो ऑप्शन इसमें होगा वो सही होगा। भारतीय रेलवे को राष्ट्रीय अकादमी में प्रतिनियुक्ति पर, जहां नायर हमारे पास है, नायर जो ट्रेनिंग सेंटर है, National Academy of Indian Railways में प्रतिनियुक्ति पर शिक्षक के रूप में काम करने वाले ग्रुप ए रेलवे अधिकारी को कितने दर से प्रशिक्षण भत्ता पाने का अधिकार है? तो नायर में जो शिक्षण भत्ता दिया जाता है ग्रुप ए अधिकारियों को वह चौबीस प्रतिशत दिया जाता है प्रशिक्षण भत्ता। आर ई डबल एस का फुल फॉर्म क्या है? आर ई डबल एस का फुल फॉर्म होता है रेलवे एम्प्लॉय सेल्फ सर्विसेज। तो railway employee self service R E double S का फुल फॉर्म है। सेवा से स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति चाहने वाले रेलवे कर्मचारियों को अर्हक सेवा में कम से कम कितने वर्ष पूरे होने चाहिए? तो जो कर्मचारी रेलवे से स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति चाहते हैं तो उन्हें बीस साल की अर्हक सेवा पूरी होनी चाहिए। तो इस प्रकार हमने इसमें जो स्थापना से संबंधित सवाल थे वो हमने यहाँ पर सॉल्व कर लिए। अब हम आगे चलते हैं एओएम में पूछे गए स्थापना से संबंधित सवालों के बारे में। तो रेल सेवा आचरण नियम के किस नियम के तहत चल अचल संपत्ति के बारे में उल्लेख है? तो चल अचल संपत्ति के बारे में जो उल्लेख दिया गया है वो रेल सेवा आचरण नियम अठारह में दिया गया है। अनुशासन एवं अपील नियमों के अंतर्गत अपील करने की समय सीमा कितनी होती है? तो यह अपील करने की समय सीमा होती है पैंतालीस दिन। एनपीएस में कर्मचारी की कटौती कितना प्रतिशत किया जाता है? तो एनपीएस में कर्मचारी की कटौती मूल वेतन का दस प्रतिशत प्लस डीए किया जाता है। डीएआर की कार्यवाही के तहत सेवानिवृत्त रेल सेवक की पेंशन में कटौती का आदेश कौन दे सकता है? तो अभी जैसे मैंने बात किया था कि सेवानिवृत्त रेल कर्मचारी की पेंशन में कटौती प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के अलावा कोई अन्य नहीं कर सकता। यदि एक महिला सरकारी कर्मचारी की मंजूरी के लिए विचार की जाने वाली चाइल्ड लीव की न्यूनतम अवधि क्या होगी? तो चाइल्ड केयर जो लीव होती है वो कम से कम पांच दिनों के लिए सैंक्शन की जाती है।
जो डिपार्टमेंटल इंक्वायरी में जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं उसको, उसका कस्टोडियन कौन होता है? तो इसका कस्टोडियन प्रेजेंटिंग ऑफिसर होते हैं। तो इस प्रकार हमने एओ में पूछे गए भी सवालों को हमने देख लिया। अब हम देखते हैं ए डब्ल्यू एम में पूछे गए सवालों को कि ए डब्ल्यू एम में किस प्रकार के सवाल पूछे गए थे। निम्नलिखित कथन भारतीय रेलवे सेवा आचरण नियम उन्नीस सौ छियासठ के किस नियम का हिस्सा है? इसमें पढ़ रहे हैं, किसी रेलवे कर्मचारी को जिसे अपने वरिष्ठ अधिकारी से मौखिक आदेश प्राप्त हुआ है उसे यथाशीघ्र लिखित रूप में इसकी पुष्टि करनी चाहिए, जिसके बाद वरिष्ठ अधिकारी का यह कर्तव्य होगा कि वह निर्देश की लिखित में पुष्टि करे। यह नियम लिखा हुआ है रेलवे सर्विस कंडक्टर उन्नीस सौ छियासठ नियम संख्या दो के उप नियम संख्या सॉरी नियम संख्या तीन उप नियम संख्या दो का चौथे नंबर पर जो रूल दिया हुआ है, यानी तीन के दो का चार, इसमें इस बारे में चर्चा की गई है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन भारतीय रेलवे सेवा आचरण नियम उन्नीस सौ छियासठ का उल्लंघन नहीं है? तो बच्चों को काम पर लगाना, चौदह वर्ष से कम के बच्चों को काम पर लगाना उल्लंघन है। रेलवे क्वार्टर को निजी किराए पर देना यह भी उल्लंघन है। दहेज लेना यह भी उल्लंघन है। तो इनमें से कोई भी सही उत्तर नहीं है। भारतीय रेलवे सेवक अनुशासन एवं अपील नियम उन्नीस सौ अड़सठ के कौन सा खंड लघु एवं दीर्घ दंड को निर्देशित करता है? तो नियम संख्या छह में इस बात की चर्चा की गई है जो कि लघु और दीर्घ दंड को निर्देशित करता है, उसमें लिस्ट किया गया है। डीम्ड सस्पेंशन का आदेश जारी करने हेतु निम्नलिखित में से किस मानक प्रपत्र का इस्तेमाल किया जाता है? उसमें पहले हमने बात किया था कि मानक प्रपत्र एस एफ टू का इस्तेमाल डीम्ड सस्पेंशन के लिए किया जाता है। कर्मचारी के अंशदान के दृष्टिकोण से नई पेंशन योजना किस प्रकार की है निम्न में से? तो नई पेंशन योजना कंट्रीब्यूटरी है। कर्मचारी को पेंशन के लिए अपने वेतन का कुछ हिस्सा जमा करना पड़ता है और गवर्नमेंट भी इसमें उस, उसके अनुरूप पेंशन का हिस्सा अपनी तरफ से भी जमा करती है। रेलवे सेवा डी एंड ए 1968 के तहत दंड के विरुद्ध अपील प्रस्तुत करने की समय सीमा कितनी होती है? तो जब एनआईपी जारी हो जाता है उसके बाद 45 दिन का समय होता है, 45 दिन के अंदर में अपील किया जा सकता है। पीटीओ जो इंडियन पास रूल के तहत में पीटीओ शब्द का प्रयोग करते हैं उसका मतलब क्या होता है? तो पीटीए का मतलब होता है प्रिविलेज टिकट ऑर्डर, जो कि 33% के कीमत पर टिकट को बुक कराया जा सकता है। भारतीय रेलवे पास नियमों के तहत एक रेल कर्मचारी को सामान्यतः या अधिकतम कितने पीटीओ सेट जारी किए जाते हैं? यहाँ पर बात की जा रही है एक रेलवे कर्मचारी को पीटीओ जारी करने के लिए, तो पीटीओ चार ही जारी किए जाते हैं। तो चार सेट गजटेड और नॉन गजटेड दोनों ही कर्मचारियों को डेट ऑफ अपॉइंटमेंट के बाद से जारी किए जाते हैं। दो से कम जीवित बच्चों वाले पुरुष रेल कर्मचारी को कितने दिनों की अवधि के लिए पितृत्व अवकाश देय होता है? तो यह समय सीमा होती है पंद्रह दिन का, जिसे कि बच्चे के जन्म से पंद्रह दिन पहले से लेकर के बच्चे के जन्म के छह महीने के अंतर्गत में लिया जा सकता है। एक महिला या एकल पुरुष रेलवे कर्मचारियों को अधिकतम कितने दिनों तक बाल देखभाल अवकाश प्रदान किया जा सकता है? तो महिला हो या एकल पुरुष रेलवे कर्मचारी हो तो उस कंडीशन में उसे अधिकतम 730 दिनों तक का कुल चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस दिया जा सकता है। भारतीय रेलवे डी एंड ए आर नियम 1968 के तहत प्रत्येक समीक्षा के दौरान निलंबन कितने दिनों की अवधि के लिए बढ़ाया जा सकता है? तो भारतीय रेलवे डी एंड आर उन्नीस सौ अड़सठ के तहत जब भी प्रत्येक समीक्षा होगी तो उससे अधिकतम उसे बढ़ा सकते हैं, वह 180 दिनों से ज़्यादा नहीं हो सकता है। भारतीय रेलवे के चिकित्सा लाभ में यूएमआईडी मॉड्यूल में सेवारत रेलवे कर्मचारियों के लिए क्या प्रावधान है? तो यह स्प्लिट मेडिकल आइडेंटिटी कार्ड है। निम्नलिखित में से कौन सा आईटी पोर्टल पेंशन भोगियों को उनकी पेंशन की सुविधा प्रदान करता है? तो यह दिया गया है अर्पण। अर्पण एक आईटी पोर्टल है जिसके द्वारा उनकी पेंशन भोगियों के लिए उनकी पेंशन सुविधाओं का इस पर लाभ प्रदान किया जाता है। इसके बारे में How many days of LAP can be encashed by a railway employee at the time of his retirement? तो रिटायरमेंट के वक्त में, at the end of the retirement, उसे रिटायरमेंट के लास्ट समय में उसे अधिकतम 300 दिनों तक की छुट्टियों को इनकैश किया जा सकता है यदि उनके खाते में 300 छुट्टियां जमा है। यदि उनके छुट्टी खाते में 300 से कम एलएपी जमा होती है तो बचे हुए छुट्टी खाते को हाफ एलएपी में से एडजस्ट किया जाता है, पर इसमें शर्त यह होती है कि कम्यूटेशन की सुविधा इसमें नहीं दी जाती है। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय रेलवे प्रशासन और कर्मचारियों के बीच का शिकायत मंच है? तो कर्मचारी और प्रशासन के बीच में जो शिकायत मंच इस्तेमाल की जाती है वह की जाती है, उसे नाम दिया जाता है पीएनएम, जो कि सरकार द्वारा हर दो महीने पर आयोजित की जाती है। निम्नलिखित में से किसे फैक्ट्री अधिनियम 1948 से छूट दी गई थी? तो रेलवे लोको शेड को फैक्ट्री अधिनियम 1948 से छूट दी गई थी। सातवें केंद्रीय वेतन आयोग के अनुसार निम्नतम स्तर पर रेलवे कर्मचारी के लिए न्यूनतम मूल वेतन भारतीय रुपयों में क्या है? तो जो न्यूनतम वेतन है वो है अठारह हजार रुपये।
How many levels of pay commission have been laid in the seventh CPC? सातवें केंद्रीय वेतन आयोग में वेतन के कितने स्तर निर्धारित किए गए हैं? तो स्तरों की कुल संख्या लेवल वन से लेवल एटीन तक है, तो अठारह स्तर इसमें से तैयार किए गए हैं। रेलवे कर्मचारियों की मृत्यु की स्थिति में, में निम्नलिखित में से कौन सा रक्त संबंधी भारतीय रेलवे में अनुकंपा के आधार पर नियुक्ति के लिए पात्र नहीं है? तो यहाँ पर है कि जो उसकी मैरिड डॉटर भी पात्र हो सकती है, पत्नी भी पात्र हो सकती है, पर सिस्टर इन लॉ पात्र नहीं होती है। तो ए डब्ल्यू एम में पूछे गए स्थापना के सवालों को भी हमने सॉल्व कर लिया है। अब हम सॉल्व करते हैं ए एफ ए में पूछे गए स्थापना से संबंधित सवालों को। यात्रा भत्ता के लिए दावा प्रस्तुत करने की समय सीमा कितने दिनों के भीतर होती है? तो यात्रा भत्ता साठ दिनों के अंदर में अपना दावा प्रस्तुत कर दिया जाना चाहिए, व्यक्ति के यात्रा करने के साठ दिनों के भीतर। सीटीजी का दावा प्रस्तुत करने के लिए स्थानांतरित या सेवानिवृत्ति को कौन से दस्तावेज प्रस्तुत करने होंगे? निवास परिवर्तन का प्रमाण पत्र, यात्रा का प्रमाण पत्र, या दोनों जो ए और बी में निर्दिष्ट हैं, या दोनों में से कोई? तो इसका उचित जवाब होगा कि proof of residence, change of residence या प्रूफ ऑफ जर्नी, इन दोनों में से कोई भी एक इस्तेमाल किया जा सकता है। The salary bill submitted to account offices for passing should be accompanied with, लेखा कार्यालय में पारित करने के लिए प्रस्तुत वेतन बिल के साथ क्या होना चाहिए? मेमोरेंडम ऑफ डिफरेंस होना चाहिए, स्केल चेक स्टेटमेंट होना चाहिए, या कर्मचारियों के सत्यापित दावे जैसे टीए, ओटी आदि बिलों की कटौती और वसूली के विवरण शामिल होने चाहिए, या इनमें से सभी। तो इसका जवाब होगा कि ये सभी जमा किए जाने चाहिए। संपूर्ण सेवा काल के दौरान नकदीकरण की गई कुल छुट्टी कितनी होगी? दिए गए ऑप्शंस में से जो संपूर्ण सेवा काल के दौरान की बात की जा रही है, रिटायरमेंट के समय की छोड़ करके, तो दस दस करके कुल छह छुट्टियों को इनकैश किया जा सकता है मैक्सिमम हर दो साल के अंतराल पर, जिसके कि दो साल का भी एक ब्लॉक बना हुआ है, उनमें हम एक बार कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर के हम छह बार छुट्टियां दस दस इनकैश कर सकते हैं, अतः सात छुट्टियों को अधिकतम इनकैश किया जा सकता है। शिशु शिक्षण भत्ते की प्रतिपूर्ति का दावा करने के लिए सरकारी कर्मचारियों को क्या प्रस्तुत करना होगा? तो शिशु शिक्षण भत्ते की प्रतिपूर्ति का दावा करने के लिए स्कूल के द्वारा बोनाफाइड सर्टिफिकेट, रिपोर्ट कार्ड की सेल्फ अटेस्टेड कॉपी और फी रिसिप्ट की सेल्फ अटेस्टेड कॉपी, इनमें से किसी को भी जमा किया जा सकता है।
शिशु शिक्षण भत्ता छात्र सब्सिडी की प्रतिपूर्ति का दावा केवल कितनी बार किया जा सकता है या केवल कितने लोगों के लिए किया जा सकता है? तो दो सबसे बड़े जीवित बच्चों के लिए किया जा सकता है। दिव्यांग बच्चों के संबंध में सीईए की प्रतिपूर्ति की राशि बाकी सामान्य बच्चों को दी जाने वाली राशि से दुगनी होती है। और मैक्सिमम अमाउंट ऑफ डीसीआरजी अभी सेवेंथ पे कमीशन में जब पचास परसेंट हो गई है महंगाई भत्ता, तो इसकी सीमा बीस लाख से बढ़ा करके पच्चीस लाख कर दी गई है। किसी भी मामले में रेलवे क्वार्टर का अवधारण सेवानिवृत्ति की तारीख या स्कूल सीजन की तारीख से अधिक नहीं होनी चाहिए, तो आठ माह से अधिक नहीं होनी चाहिए। विशेष मामले में चिकित्सा आधार पर अनुमेय अवधि से अधिक समय तक रेलवे आवास को अपने पास रखने के लिए किसकी मंजूरी की आवश्यकता होती है? ऐसी परिस्थिति में इसको रोकने का अधिकार सिर्फ रेलवे बोर्ड को दिया गया है। जब किसी अन्य नियम के तहत कोई छुट्टी स्वीकार्य नहीं होती है तो दी गई छुट्टी को किस रूप में जाना जाता है? तो उसे हम बोलते हैं एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीव। संपूर्ण सेवा अवधि के दौरान चिकित्सा आधार पर स्वीकृत अदेय अवकाश की अधिकतम सीमा क्या है? तो अधिकतम जो लीव नॉट ड्यू है वो संपूर्ण सेवा अवधि के दौरान में तीन सौ साठ दिन तक की दी जा सकती है। दो हज़ार उन्नीस में आई गई नई पेंशन योजना के तहत कर्मचारियों के लिए मासिक रेलवे में अंशदान कितना होता है? fourteen percent of pay plus DA, वेतन का चौदह प्रतिशत और डीए होता है।